ये question paper है agra university का, जिसका कल ही एग्जाम हुआ है। B A B S C B com first semester में sociology का पूरा का पूरा question paper है। आज मैं इसका पूरा का पूरा जो है आंसर की कराने का प्रयास करूंगा, क्योंकि काफ़ी बच्चों के कमेंट भी आ रहे थे, इसलिए आज की क्लास में इसका जो है सॉल्व कराने का प्रयास करेंगे। इसकी आज जो है आंसर की प्रोवाइड कर रहे हैं, इसलिए सभी विद्यार्थी जो है अपना आंसर की मिला ले उन्होंने अपने एग्जाम में जो है कितने प्रश्नों के उत्तर जो है सही गोला भर के आए हुए हैं ओ एम आर सीट पर। चलेगा, बहुत ही तीव्र गति से इसके जो है आंसर की हम प्रोवाइड करेंगे। यदि हम बुकलेट की बात करें तो मेरा जो बुकलेट सीरीज है, मेरा ए बुकलेट सीरीज है। अब जिन विद्यार्थियों का बुकलेट सीरीज ए नहीं है, डिफरेंट है, क्योंकि क्वेश्चन आपके उतने ही पूछे गए हैं, वही क्वेश्चन पूछे गए हैं, बस क्वेश्चनों का स्थान जो है थोड़ा सा चेंज है, इसलिए आपको केवल एक क्वेश्चन आपको ढूंढने की आवश्यकता पड़ेगी, उसी के नीचे आपको सारे क्वेश्चन आपको सीरियल वाइज आपको मिलते चले जाएंगे। यदि हम पेपर की बात करें तो दो घंटे करने को मिल, समय मिला हुआ था, पचहत्तर नंबर आपका पूरा का पूरा प्रश्न था ये। इसमें जो है यदि इसमें टोटल आपके हंड्रेड क्वेश्चन आपके पूछे गए थे, लेकिन इसमें जो है साठ क्वेश्चन आपके केवल मान्य रहेंगे, वो भी शुरुआत के। शुरुआत के आपको एम आर सीट पर कोई भी आपका बुकलेट मिला हो, उस बुकलेट के शुरुआती केवल साठ क्वेश्चन आपके लिए मान्य रहेंगे, ठीक है। चलेगा, बहुत ही तीव्र गति से इसके जो है आंसर की हम प्रोवाइड करेंगे। यदि इसके हम पहले प्रश्न की बात कर ले तो ये पहला क्वेश्चन दिया कि संस्कृत जो है पर्यावरण का मानव निर्मित भाग है, या किसने कहा था। यदि इस क्वेश्चन की बात करें तो भैया ये कहा था, किसने कहा था? टाइलर ने कहा था। किसने कहा था? टाइलर ने कहा था। इसका जो है डी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। देखिए ये जो मैं बुकलेट सॉल्व करा रहा हूँ, मेरा बुकलेट ए है। जिन विद्यार्थियों का डिफरेंट बुकलेट है भाई एक क्वेश्चन ढूंढ लीजिए उसमें का, और सभी क्वेश्चन आपको उसी के नीचे चलते जितने भी आपको एक क्वेश्चन ढूंढ लोगे तो उसी के नीचे जो मैं आंसर की प्रोवाइड कर रहा हूँ उसी के नीचे आपको सारे क्वेश्चन अपने बुकलेट में भी आपको मिलते चले जाएंगे। यदि हम इसके दूसरे क्वेश्चन की बात करें तो दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है कि man and his work, man and his work जो है पुस्तक किसकी है। यदि इस क्वेश्चन की बात करें तो भैया ये पुस्तक जो है हर्ष कोविट्स की है, ठीक है, हर्ष कोविटस की है। पहला ऑप्शन लगाइएगा कोविटस की। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है तीन नंबर, तीन नंबर क्वेश्चन दिया हुआ कि प्रिमिटिव कल्चर किसकी पुस्तक है। यदि इस क्वेश्चन की बात करें तो भैया ये क्वेश्चन जो है जहां तक देखा जाए तो ये टाइलर की ही पुस्तक है, ठीक है, पहला ऑप्शन लगाइएगा, एकदम सही रहेगा इसका। अगला क्वेश्चन चार नंबर दिया हुआ है कि किसने जो है संस्कृत को जो है दो भागों यानी भौतिक संस्कृत व अभौतिक संस्कृत में बांटा है, किसने बांटा है। तो इसमें देखा जाए तो आग वर्ण ने ही बांटा है इसको, पहला ऑप्शन एकदम राइट रहेगा इसका। अगला क्वेश्चन फिर आपका दिया हुआ है पांच नंबर कि इनमें से जो है कौन सा जो है अभौतिक संस्कृत है। अभौतिक संस्कृत पूछा है तो देखा जाए तो अभौतिक संस्कृत में वैसे कह सकते हो अभौतिक संस्कृत एक हिसाब से देखा जाए तो ज्ञान होना चाहिए मेरे हिसाब से, ठीक है, अभौतिक इसमें का ज्ञान ही होना चाहिए। चलेगा, सी ही ऑप्शन लगाइएगा।
यदि किसी को सही आंसर पता तो कमेंट कर सकता है। मेरे हिसाब से तो इसमें नॉलेज ही होना चाहिए, क्योंकि मोटरसाइकिल, टेबल, पेन ये कहीं ना कहीं देखा जाए तो मानव द्वारा निर्मित की गई हैं, ठीक है। इसलिए अभौतिक ज्ञान देखा जाए तो ये हो सकता है अभौतिक संस्कृति, ठीक है, इसलिए सी ऑप्शन राइट होना चाहिए। अगला क्वेश्चन छः नंबर दिया हुआ है कि नेहरू ने जो है संस्कृत सांस्कृतिक जो है अनेकता की जगह जो है किस शब्द का प्रयोग किया है? तो भैया बहुलवाद का प्रयोग किया है उन्होंने। किसका? बहुलवाद का प्रयोग किया है। सी ऑप्शन राइट रहेगा इसका। अगला क्वेश्चन फिर चार नंबर दिया हुआ है कि किसने जो है संस्कृत को जो है दो भागों में जो है, ये वही क्वेश्चन आपका दिया हुआ है, ये चार नंबर पेज था, वही फिर पेज यहाँ से डबल है पेज का चलेगा। अगला देखेंगे, छः नंबर क्वेश्चन हो गया था। सात नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है कि ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स, ये जो पुस्तक है ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स, ये पुस्तक किसकी है? सात नंबर तो भैया किसकी ही है? लास्की की है। पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा, हारोल्ड लास्की की है, पहला ऑप्शन एकदम राइट है इसमें का। ग्रीन के अनुसार जो है सहयोग के कितने प्रकार हैं? तो ग्रीन के अनुसार सहयोग के देखा जाए तो तीन प्रकार हैं, थ्री टाइप्स हैं। पहला इसमें का दूसरा ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका हो गया, फिर नौ नंबर क्वेश्चन दिया कि मैकइवर व पेज ने जो है संघर्ष को जो है कितने जो है भागों में बांटा है? तो देखा जाए तो भैया चार भागों में बांटा है, किसने? फोर टाइप्स में बांटा है, डी ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन दिया कि sociology पुस्तक के लेखक कौन है? तो sociology, sociology जो पुस्तक इसके लेखक कौन है? ग्रीन है। कौन है? ग्रीन है। इसका बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन दिया कि social theory and social structure, ये जो पुस्तक है यह किसकी है? तो देखा जाए तो ग्यारह नंबर क्वेश्चन के तो ये जो पुस्तक है ये पुस्तक है मार्टिन की हो सकती है। इसमें देखा जाए तो ग्यारह नंबर क्वेश्चन को जो सही होना चाहिए ये मार्टिन की होगी, ठीक है। किसकी है? मार्ट, मार्टन की, ये मार्टन की है। इसमें का जो है बी ऑप्शन सही रहेगा, मार्टन का, रॉबर्ट के मार्टन की पुस्तक है ये। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है बारह नंबर कि प्रत्येक स्थित एवं विशेष भूमिका के साथ जुड़ी हुई है या किसका कथन है या कि, किसने कहा है? तो वैसे देखा जाए बारह नंबर क्वेश्चन का तो लिंटन के द्वारा ये कथन है लिंटन का, तो राल्फ लिंटन इसका जो है दूसरा ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन तेरह नंबर दिया कि समाज जो है सामाजिक परिस्थितियों का जाल है या किसने कहा था? तो ये तो भैया मैकइवर और पेज का कथन है, ये तो क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के पेपर में भी था, सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। तेरह नंबर क्वेश्चन का भी अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ चौदह नंबर कि कौन जो है एक विशेष भूमिका के साथ जुड़ा हुआ है? तो वैसे देखा जाए तो परिवार, परिस्थिति, समाज या फिर विद्यालय, तो मेरे हिसाब से समाज होना चाहिए, ठीक है, सोसाइटी होनी चाहिए, सी ऑप्शन सही रहेगा। एक अमूर्त नहीं है, कौन जो है अमूर्त नहीं है? यदि इस क्वेश्चन की बात करें तो भैया समाज, समूह, परंपरा या फिर मूल्य, कौन जो है अमूर्त नहीं है? अमूर्त पूछा है तो मेरे हिसाब से देखा जाए तो ट्रेडिशन होना चाहिए, इसमें का परंपरा होनी चाहिए, अमूर्त नहीं है।
इसका भी यदि किसी को राइट विकल्प पता है तो कमेंट कर सकता है, क्योंकि क्वेश्चन का थोड़ा सा डाउट इसमें भी। अगले प्रश्न में बढ़ेंगे, क्योंकि सोलह नंबर दिया कि जो है जहाँ आदर्श नियम नहीं है वहाँ समाज नहीं है, या किसका कथन है? तो देखा जाए तो ये मैकैवर ने कहा था, लेकिन उनका तो कहना थोड़ा सा डिफरेंट था, लेकिन हो सकता है उन्होंने ही कहा हो, इसलिए मैकैवर ही होना चाहिए। सोलह नंबर में भी चलेगा, डी ही लगाइएगा। अगला क्वेश्चन फिर आपका दिया हुआ है जो कि सत्रह नंबर है कि फोल्क वेज पुस्तक किसने लिखी? ये तो क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर के पेपर में भी था। ये सनमर ने लिखा था। किसने? समनर ने। इसका जो है दूसरा ऑप्शन एकदम सही रहेगा फोल्कवेज का। अगला क्वेश्चन अठारह नंबर दिया कि समाज में जो है व्यवहार की स्वीकृत प्रणालियों को जो है जनरीतियाँ कहते हैं, यह किसने कहा था? तो वैसे देखा जाए अठारह नंबर क्वेश्चन को तो भैया ये मैकैवर एवं पेज का ये कथन है, बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन दिया कि जनरीत की अवधारणा किसने दी थी? तो जनरीत की अवधारणा किसने दी थी? तो भैया सनमर ने दी थी। किसने दी थी? समनर ने दी थी। इसका जो दूसरा ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन बीस नंबर दिया कि इनमें से जो है कौन एक जो है परंपरा व संविधान दोनों से जुड़ा है? तो वैसे तो देखा जाए संविधान और परंपरा दोनों से जुड़ा है तो लोकाचार या फिर अनुमोदन या फिर जनरीत या फिर इनमें से कोई नहीं, तो अनुमोदन हो सकता है। ठीक है, अनुमोदन ही होना चाहिए, इसमें का राइट विकल्प रहेगा दूसरा ऑप्शन। अगला इक्कीस नंबर क्वेश्चन दिया कि कौन जो है एक सामाजिक आदत का रूप है? तो एक सामाजिक आदत के रूप की बात कर ले तो लोकाचार, जनरीत, अनुमोदन ये सभी हैं। ठीक है, इसलिए डी ऑप्शन एकदम सही रहेगा, उपयुक्त तो सभी। अगला क्वेश्चन बाईस नंबर दिया हुआ कि सामाजिक, ये आपका क्वेश्चन हो गया, चलेगा। यह क्वेश्चन जो आपका था इक्कीस नंबर था, ये बाईस नंबर क्वेश्चन है कि सामाजिक पद में कोई भी परिवर्तन सामाजिक गतिशीलता है, यह किसने कहा था? तो ये जो कहा था कथन, ये बाईस नंबर क्वेश्चन ये कहा था सोरोकिन ने कहा था, पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा इसका। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि सोशल एंड कल्चरल डायनामिक्स ये पुस्तक जो है किसने लिखी है? तो तेईस नंबर क्वेश्चन की बात करें तो भैया सोरोकिन ने ही लिखा है, इसका जो है बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन दिया गया या किसने कहा कि जो है जातवाद एक जो है बंद वर्ग है, यह किसने कहा है? तो वैसे देखा जाए मजूमदार एवं मदान ने कहा है, मेरे हिसाब से देखा जाए तो बी ही ऑप्शन एकदम राइट रहेगा इसका, चलेगा बी ही लगाइएगा, एकदम राइट ही विकल्प है इसका, मजूमदार एवं मदान। ठीक है, दूसरा ऑप्शन एकदम सही है। अगला क्वेश्चन फिर आपका दिया होगा ह्यूमन सोसाइटी जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है? तो ह्यूमन सोसाइटी देखा जाए तो प्रीवियस में भी पेपर ये क्वेश्चन था, इसके जो लेखक है डेविस जी हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है छब्बीस नंबर की जो है चार्ल्स कूले के अनुसार जो है समाजीकरण की जो है औपचारिक पद्धतियाँ कितनी हैं? तो औपचारिक पद्धतियों की हम बात करें तो कहीं कहीं पर ये तीन भी लिखा हुआ है कूले के अनुसार, तो कहीं कहीं पर भी पाँच भी लिखा हुआ, तो इसका जो है राइट विकल्प मेरे को कन्फर्म नहीं है, इसलिए क्वेश्चन मैं छोड़े दे रहा हूँ। यदि किसी को कन्फर्म आंसर इसका पता है तो कमेंट कर सकता है। तो तीन क्वेश्चन का जो आंसर नहीं कन्फर्म हो पाया तो इसलिए मैं क्वेश्चन छुड़ाए दे रहा हूँ, यदि किसी को आंसर पता है तो कमेंट कर सकता है।
अगला क्वेश्चन फिर आपका दिया हुआ सत्रह नंबर, सत्ताईस नंबर सॉरी, कि मैं और मुझे, मैं और मुझे का जो सिद्धांत है, इसकी जो थ्योरी है किसने प्रतिपादित किया है? तो ये भैया थ्योरी की है मीड ने। किसने की है? मीड ने। दूसरा ऑप्शन एकदम सही रहेगा इसका। अगला क्वेश्चन फिर अट्ठाईस नंबर दिया हुआ है कि परिस्थिति के दो भागों में जो है किसने बांटा है? परिस्थिति को जो है दो भागों में, स्टेटस जो है इसको दो भागों में जो है किसने बांटा है? तो भैया किसने बांटा है? लिंटन ने बांटा है। इसका लगाइएगा दूसरा ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है उनतीस नंबर के समाजशास्त्र जो है सामाजिक व्यवस्था व प्रगति का विज्ञान है, यह शब्द किसने कहा था? तो वैसे तो देखा जाए ये शब्द जो कहा है ये कहा अगस्त कम्पटे ने। किसने कहा है? अगस्त कम्पटे ने कहा। बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया कि पॉजिटिव जो है फिलोसफी, पॉजिटिव फिलोसफी के पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक भी अगस्त कम्पटे ही हैं। दूसरा ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन दिया इकतीस नंबर के समाजशास्त्र जो है मानवीय अंतः संबंधों का विज्ञान है। यदि इस क्वेश्चन की बात करें तो भैया ये किसने कहा था? तो ये कहा था मैक्स वेबर ने। किसने कहा था? मैक्स वेबर ने। तीसरा ऑप्शन एकदम सही रहेगा इकतीस नंबर का। फिर बत्तीस नंबर क्वेश्चन दिया कि किसने कहा है कि समाजशास्त्र व मानव शास्त्र जुड़वा बहनें हैं? तो यह किसने कहा है? तो ये जो कहा है ए एल आपका क्रोबर ने कहा है। पहला ऑप्शन लगाइएगा एकदम सही रहेगा इसका। पहला ऑप्शन इसमें का एकदम राइट है, ए एल क्रोबर। अगला क्वेश्चन भी आपका तैंतीस नंबर दिया कि समाजशास्त्र का विकास जो है किस शताब्दी में हुआ है? तो इसका जो विकास है उन्नीसवीं शताब्दी में हुआ है। दूसरा ऑप्शन इसमें का एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन दिया कि रिपब्लिक पुस्तक के लेखक कौन है? तो रिपब्लिक पुस्तक की बात करें तो भैया प्लेटो है। ये क्वेश्चन तो प्रीवियस के पेपर में भी था। पहला ऑप्शन राइट रहेगा। अगला क्वेश्चन दिया पैंतीस नंबर के औद्योगिक क्रांति जो है कब हुई है? तो औद्योगिक क्रांति की बात कर ले तो भैया ये हुई सत्रह सौ अस्सी में हुई है। इसका लगाइएगा सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है छत्तीस नंबर की किसने जो है समाजशास्त्र को सभी सामाजिक विज्ञानों की जो है रानी कहा है? तो यह किसने कहा है? ये कहा है अगस्त कम्पटे ने कहा है। इसका जो है पहला ऑप्शन राइट रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका सैंतीस नंबर दिया कि जो है हर्बर्ट स्पेंसर का जन्म जो है किस देश में हुआ है? तो ये इनका जो जन्म हुआ है इंग्लैंड में हुआ। पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया अड़तीस नंबर के सामाजिक जो है डार्विनवाद की अवधारणा के प्रतिपादक कौन है? तो इसके जो प्रतिपादक है हर्बर्ट स्पेंसर हैं। पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा इसका। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि प्रिंसिपल ऑफ sociology ये जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है? तो इसके लेखक भी हर्बर्ट स्पेंसर ही है। पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा इसका। अगला क्वेश्चन आपका दिया कि ओरिजिन ऑफ स्पीसीज ये जो पुस्तक है किसने लिखी है? तो इस क्वेश्चन की बात कर ले तो ये जो पुस्तक लिखी है ये लिखी है डार्विन ने लिखी है। पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन फिर आपका दिया कि समाजशास्त्र एवं मानव शास्त्र समान एवं एक है या कथन किसका है? तो देखा जाए इकतालीस नंबर क्वेश्चन का जो राइट विकल्प होना चाहिए हावेल का कथन है। पहला ऑप्शन सही होना चाहिए, पहला ही लगाइएगा इसका।
अगला क्वेश्चन भी आपका बयालीस नंबर दिया हुआ है कि मानव एक जो है राजनीतिक प्रणाली यानी प्राणी है या किसने कहा है? तो देखा जाए तो ये कहा था मैकैवर ने। बयालीस नंबर क्वेश्चन का जो है मैकैवर, बयालीस नंबर वैसे तो मैकैवर नहीं है, ये मानव मनुष्य जो है एक समाज यानी एक सामाजिक प्राणी है तो अरस्तु ने कहा था, और मनुष्य एक जो है राजनीतिक प्राणी है, हो सकता है अरस्तु ने ही इसको कहा हो। तो इसमें का कोई भी विकल्प मेरे को सही लग नहीं रहा है। वैसे तो मैकैवर ने इसको नहीं कहा था, अरस्तु ने कहा था कि मनुष्य जो है एक सामाजिक प्राणी है। इसमें लेकिन राजनीतिक प्राणी दिया हुआ है, इसमें का कौन सा विकल्प सही होना चाहिए? चलेगा, ये क्वेश्चन मैं छोड़े दे रहा हूँ, ठीक है। इसका आंसर जैसे ही पता चलता है मैं कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा उसका आंसर, यदि किसी को पता है तो कमेंट कर सकता है। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है तैंतालीस नंबर कि कौन जो है जुड़वा बहनें कहलाती हैं? तो भैया समाजशास्त्र और मानव शास्त्र ही जुड़वा बहनें कहलाती हैं, पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है चौवालीस नंबर कि डिस्क्रिप्टिव sociology जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है? यदि इस क्वेश्चन की बात करें चौवालीस के भैया तो हार्बर्ट स्पेंसर हैं। कौन है? हार्बर्ट स्पेंसर है, पहला ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन पैंतालीस नंबर दिया कि जो है psychology, psychology of society, psychology of society जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है? पैंतालीस नंबर क्वेश्चन की बात करें तो इसके जो लेखक है वो है मेरिस है। कौन है? मेरिस है। पहला ऑप्शन लगाइएगा मेरिस जिन्सबर्ग, ठीक है, इसका पहला ऑप्शन सही रहेगा। अगला चालीस नंबर पे क्वेश्चन आपका दिया कि कौन सा जो है सामाजिक संबंधों का उदाहरण है? तो सामाजिक संबंधों की बात करें तो भैया पड़ोसी, न्यूज रीडर, सामाजिक संबंधों तो को स्पेंजर ये सभी होने चाहिए वैसे तो, डी ही ऑप्शन सही लग रहा है मेरे को। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया सैंतालीस नंबर के हम सदस्य जो है समितियों के सदस्य होते हैं, संस्थाओं के नहीं, या कथन किसका है? मैकैवर और पेज का ये क्वेश्चन कराया मेरा है प्रीवियस के पेपर में, ये भी प्रश्न था। अगला क्वेश्चन दिया कि कौन एक जो है मूर्त संगठन है? तो संस्था है भैया, आपका इंस्टीट्यूशन है, पहला ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन दिया कि कौन एक जो है समुदाय का उदाहरण है? तो समुदाय का उदाहरण है वैसे तो गांव और नगर है, पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन दिया हुआ पचास नंबर की प्राथमिक समूह के प्रतिपादक कौन है? तो प्राथमिक समूह की तो हम बात करें पचास नंबर क्वेश्चन की, इसके जो प्रतिपादक भैया कूले हैं, सी जी कूले है, पहला ऑप्शन है इसमें का एकदम राइट है। अगला क्वेश्चन भी इक्यावन नंबर दिया कि जो है मानव एक जो है सामाजिक प्रणाली है भैया किसने कहा था? अरस्तु ने कहा था, यही एकदम ऑप्शन एकदम राइट ही है, ये भी प्रश्न प्रीवियस के पेपर में था। अगला क्वेश्चन बावन नंबर दिया कि किसने कहा जो है हम सदस्य जो है समितियों के सदस्य होते हैं, संस्थाओं के नहीं? तो मैकैवर और पेज का एक कथन है, सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा बावन नंबर क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है कि मानव शास्त्रियों ने जो है सृष्टि को कितने जो है भागों में बांटा है? तो टू पार्ट में बांटा है, टू टाइप्स में, इसमें का सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा।
चौवन नंबर क्वेश्चन भी आपका दिया हो कि साधारणतया जो है किसी उद्देश्य की प्राप्ति के लिए जो है व्यक्तियों का जो है मिलकर कार्य करना समिति है, यह किसने समिति की परिभाषा दी है? तो ये जो है बोगार्डस की परिभाषा है, इसका जो है सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा, बोगार्डस की डिफिनेशन है ये। अगला क्वेश्चन दिया कि अगस्त कम्फ्ट जो है काम्टे जो है किस देश के रहने वाले हैं थे? तो भैया फ्रांस का है, फ्रांसीसी थे, इसका सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ कि मानव व पशु जो है समाज में क्या अंतर है? तो वैसे शारीरिक भिन्नता भी है और मानसिक भिन्नता दोनों है, इसलिए ए व बी दोनों एकदम राइट ही रहेंगे। अगला क्वेश्चन आपका फिर दिया हुआ है कि डेवलपमेंट ऑफ सोशल थॉट, ये जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है? सत्तावन नंबर क्वेश्चन की बात करें तो भैया बोगार्डस हैं, इसके लेखक कौन है? बोगार्डस हैं, सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन दिया हुआ कि man main currents of sociological thought जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है? अट्ठावन नंबर क्वेश्चन की बात करें तो भैया इसके जो लेखक हैं रेमंड एरा हैं। कौन है इसके लेखक? ए, जो है रेमंड एरा, इसका सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका दिया कि सोसियस शब्द जो है लैटिन लैटिन भाषा से में क्या है? तो सोसियस होता है, सोसियस का अर्थ होता है सोसाइटी, सोसाइटी का मतलब समाज। इसका जो है सो, सोसाइटी प्लस साइंस मैंने बोला भी हुआ था, समझाया भी हुआ था कि सोसाइटी प्लस साइंस होता है sociology का विच्छेद, ठीक है। इसे सोसाइटी का मतलब था समाज और ज्ञान जो है साइंस का मतलब होता है विज्ञान, ठीक है, स्टडी। इसलिए इसे का जो है तीसरा ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है साठ नंबर कि so this social system, this social system जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है? तो साठ नंबर क्वेश्चन की बात करें तो पार्सन्स हैं। कौन है? पार्सन्स है, इसके जो है तीसरा ऑप्शन सही रहेगा इसका। अगला क्वेश्चन दिया कि समाजशास्त्र जो है सामाजिक संबंधों का जाल है या किसका, या किसने कहा था? तो ये कहा था मैकेवर और पेज ने कहा था, ये भी प्रश्न प्रीवियस के पेपर में था। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है कि बासठ नंबर ये क्वेश्चन दिया हुआ कि अंतः समूह बाह्य समूह की अवधारणा किसने दी थी? तो ये जो अवधारणा दी थी वो दी थी समनर ने दी थी, समनर ने। इसका सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। काफ़ी प्रश्नों का उत्तर जो है सी ही मेरे को दिख रहा है, सी ही प्रश्नों का उत्तर आ रहा है। फिर ये क्वेश्चन आपका हो गया कौन सा, ये बासठ नंबर क्वेश्चन हो गया। फिर तिरसठ नंबर क्वेश्चन आपका दिया हुआ है कि सी एच कूले ने जो है प्राथमिक समूह की अवधारणा जो है किस वर्ष प्रतिपादित किया था? तो इसकी यदि हम बात कर ले तो उन्नीस उन्नीस सौ नौ में की थी। इसका भी सी ही ऑप्शन सही है। काफ़ी विकल्पों के सी ऑप्शन ज़्यादातर राइट है, सी व ए। अगला क्वेश्चन दिया कि प्राथमिक समूह के जो है प्रकार क्या है? तो भैया समाजीकरण और सामाजिक नियंत्रण दोनों है, इसका भी सी ही ऑप्शन एकदम सही है। काफ़ी प्रश्नों का उत्तर सी ही राइट विकल्प है। अगला क्वेश्चन दिया कि इंडियन सोसाइटी पुस्तक के लेखक कौन है? तो इंडियन सोसाइटी की बात कर ले तो इसके जो लेखक हैं, तो ये जो क्वेश्चन आपका दिया हुआ है पैंसठ नंबर क्वेश्चन है, इसके जो लेखक है स्पेंजर हैं। मेरे हिसाब से देखा जाए तो ये आपका पैंसठ नंबर क्वेश्चन है, सॉरी, इसके जो है दुबे होने चाहिए, जो है एस सी जो है एस सी दुबे इसके राइट विकल्प रहेंगे, सी ही ऑप्शन इसमें कभी एकदम राइट रहेगा। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है, इंडियन सोसाइटी इन्हीं की पुस्तक है। अगला क्वेश्चन फिर आपका दिया हुआ है छियासठ नंबर, ये जो आपका क्वेश्चन फिर आपका दिया हुआ है चलेगा, ये दिया हुआ क्वेश्चन कि समाज जो है सावयव की तरह है या किसने कहा है, तो ये कहा है स्पेंजर ने कहा है। इसका जो है सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। सभी प्रश्नों के उत्तर जो है सी ही आ रहा है, काफ़ी प्रश्न देखा जाए तो। <coughs> फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ सड़सठ नंबर कि झूम का संबंध किससे है, तो भैया झूम का संबंध जो है खेती से है, एग्रीकल्चर से है। तो मेरे हिसाब से सी ही ऑप्शन इसमें का भी एकदम राइट रहेगा, सभी विकल्पों के सी ही ऑप्शन राइट आ रहा है। अगला क्वेश्चन दिया हुआ अड़सठ नंबर की द्वितीय समूह की विशेषता क्या है, तो द्वितीय समूह की विशेषता की बात कर ले तो विशेषता इसकी क्या है ये पूछ रहा है। तो अड़सठ नंबर क्वेश्चन का जो राइट विकल्प होना चाहिए वो रहेगा अनफॉर्मल रिलेशन रहेगा, अनौपचारिक संबंध रहेगा, इसका भी सी ही ऑप्शन एकदम सही है। अगला क्वेश्चन दिया कि संदर्भ समूह की जो है अवधारणा किसने प्रस्तुत की है, तो संदर्भ समूह की बात कर ले तो इसकी जो अवधारणा प्रस्तुत की है हाइमन ने की है। सभी प्रश्नों को उत्तर सी ही आ रहा है, काफ़ी मैंने प्रश्नों को देखा तो इसके सी ही ऑप्शन आ रहा चलेगा, आगे भी देखते हैं। संस्कृतिकरण की अवधारणा किसने प्रस्तुत की, तो भैया ये जो संस्कृतिकरण की जो अवधारणा प्रस्तुत की है तो किसने की है, चलेगा। सत्तर नंबर क्वेश्चन की बात करें तो भैया श्रीनिवास ने की है, एम एस श्रीनिवास ने, इसका भी सी ही ऑप्शन सही है, चलेगा। अगले प्रश्न बढ़ेंगे कि पॉजिटिव पॉलिटी यानी पॉजिटिव पॉलिटी क्या की जो पुस्तक है ये पॉजिटिव पॉलिटी, इसके लेखक कौन है, तो इसके लेखक की बात कर ले इकहत्तर नंबर क्वेश्चन की, तो भैया इसके लेखक है अगस्त काम्पटे जी, काम्पटे हैं, इसका डी ऑप्शन सही रहेगा। फिर अगला आपका बहत्तर नंबर क्वेश्चन दिया हुआ कि द अमेरिकन सोल्जर्स पुस्तक जो है किसने लिखी इसको, तो वैसे देखा जाए तो आर के मार्टन ने लिखा इसको, इसका डी ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ तिहत्तर नंबर के सोशल जो है स्टेटिक्स पुस्तक जो है यह पुस्तक किसने लिखी है, तो तिहत्तर नंबर क्वेश्चन की हम बात करें तो ये पुस्तक जो है इसको लिखा है स्पेंजर ने लिखा है, हर्बर्ट स्पेंजर ने, डी ऑप्शन सही रहेगा इसका। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ चौहत्तर नंबर, ये कौन एक जो है मानव स्वभाव स्वभाव की जो है पोषिका है, तो देखा जाए तो वैसे इसको प्राथमिक समूह को कह सकते हो, तो वैसे जो है प्राइमरी ग्रुप ही होना चाहिए, डी ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन फिर आपका दिया कौन सी जो है एक सब जो है प्राथमिक समूह की विशेषता नहीं है, तो प्राथमिक समूह की विशेषता नहीं है तो ये जो फॉर्मल जो है रिलेशन ये नहीं है, क्योंकि इनफॉर्मल तो इसकी विशेषता ही है, छोटा आकार घनिष्ठ संबंध ये सभी हैं, लेकिन औपचारिक संबंध इसकी विशेषता नहीं है, ठीक है।
इसका भी डी ही ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन छिहत्तर नंबर दिया कि अगस्त काम्ट का जन्म जो है किस वर्ष हुआ, किस देश में हुआ था? तो इसकी हम बात करें तो उनका जो जन्म हुआ था वो हुआ था अगस्त काम्ट का, हुआ था फ्रांस में अट्ठारह सौ सॉरी सत्रह सौ जो है अट्ठानवे ईस्वी में जो है फ्रांस में हुआ था। डी ऑप्शन इसका भी एकदम सही रहेगा। तो जी वहाँ पर सी सी ऑप्शन सभी सही थे, अब यहाँ से डी सब जब से स्टार्ट हो गया सभी में डी ही ऑप्शन सही आ रहा है। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ कि ली जो है सुसाइड, ली सुसाइड जो पुस्तक है, इस पुस्तक को किसने लिखा है? तो इस पुस्तक को जो है दुर्खीम ने लिखा है। डी ऑप्शन सही रहेगा, इसमें का भी डी ही ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि ली सोसाइट, वही क्वेश्चन आपका फिर से रिपीट हो गया है, चलेगा। सतहत्तर नंबर हो गया। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन, ये ली सोसाइट पुस्तक किस वर्ष प्रकाशित हुई ये पर पूछ रहा है। तो इसका जो प्रकाशन वर्ष है अठारह सौ सत्तानवे है। कब है? अठारह सौ सत्तानवे। इसका भी डी ही ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि किस विद्वान ने जो है सामाजिक एकता का सिद्धांत जो है प्रतिपादित किया है? तो सामाजिक एकता के सिद्धांत की बात करें तो भैया दुर्खीम ने इसको प्रतिपादित किया है। डी ऑप्शन इसमें का भी एकदम राइट रहेगा। अगला क्वेश्चन दिया कि दास कैपिटल पुस्तक जो है किसने लिखी है? तो कार्ल मार्क्स ने लिखा है। ये क्वेश्चन कराया मेरा है, इसका भी डी ही ऑप्शन सही है। वहां पर सी सी सभी आ रहे थे, अब यहाँ से जब से डी स्टार्ट हो गया ऑप्शन राइट, डी ही चल रहा अभी। अगला देखेंगे कि भारत में जो है समाजशास्त्र का अध्ययन जो है सर्वप्रथम किस विश्वविद्यालय में हुआ है? तो ये भैया मुंबई विश्वविद्यालय में हुआ है। पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन फिर आपका दिया हुआ है बयासी नंबर कि the history of human marriage, ये जो पुस्तक है इस पुस्तक को जो है किसने लिखा है? तो ये पुस्तक जो लिखा है वेस्टर्न मार्क ने लिखा, पहला ऑप्शन सही रहेगा। उसका भी पहला था, इसका भी पहला ही। द मदर पुस्तक जो है किसने लिखा है? तो द मदर पुस्तक की यदि बात कर ले तो ये जो पुस्तक लिखी है ये पहला ऑप्शन इसमें का भी एकदम सही रहेगा, ब्रीफ हाल्ट रहेगा, पहला ऑप्शन इसमें का एकदम राइट है, इसका भी पहला ही ऑप्शन सही है। संयुक्त परिवार के गुण क्या है? तो संयुक्त परिवार के जो गुण हैं सामाजिक सुरक्षा है, पहला ऑप्शन इसमें का भी एकदम सही रहेगा मेरे हिसाब से, तो पहला ही लगाइएगा इसमें का सोशल सिक्योरिटी, इसका भी पहला ऑप्शन एकदम सही है। अगला क्वेश्चन दिया कि जीपी जो है मोरडाक के अनुसार जो है द्वितीयक नातेदारी जो है कितने प्रकार के हैं? तो देखा जाए तो तैंतीस प्रकार के हैं, पहला ऑप्शन इसमें का भी सही है। जब से क्रम चलता है वहाँ पर सी सी सभी आ रहे थे, इसके बाद डी डी ऑप्शन सही थे, अब ए ऑप्शन चार क्वेश्चन हो गए जिसमें ए ही ऑप्शन एकदम राइट आ रहा है। अगला भी देखेंगे जो कि छियासी नंबर क्वेश्चन दिया गया, किस विद्वान ने यह कहा है कि हिंदू एक जो है हिंदू विवाह एक संस्कार है? तो यदि इसकी हम बात करें तो भैया किसने कहा है? ये कहा है पी एच प्रभु ने कहा है। पहला ऑप्शन इसमें का भी एकदम सही है, इसमें कभी पहला ही आया ऑप्शन सही। हिंदू हिंदू विवाह के कितने प्रकार होते हैं? तो हिंदू विवाह के जो है आठ प्रकार होते हैं, आठ टाइप्स होते हैं, पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा, इसका भी पहला ही ऑप्शन सही है। हिंदू विवाह के सभी प्रकारों में से जो है कौन सा विवाह सर्वोत्तम है? तो ब्रह्म विवाह जो है सर्वोत्तम माना गया है, पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा।
अगला क्वेश्चन दिया कि मुस्लिम विवाह जो कितने प्रकार के होता है, तो मुस्लिम विवाह जो कितने प्रकार का होता है, तो मुस्लिम विवाह देखा जाए तो चार इसके टाइप्स होते हैं, चार प्रकार का होता है मुख्यतः। ठीक है, इसका जो है बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन फिर आपका दिया हुआ है, वैसे कितने प्रकार के इसमें थ्री टाइप्स हो सकते हैं, चलेगा चार ही प्रकार मेरे को इसका आंसर मिला था, थ्री टाइप्स भी हो सकता है, चलेगा। अगले प्रश्न पर बढ़ेंगे जो कि आपका दिया हुआ है नब्बे नंबर कि मुस्लिम विवाह में जो है कौन सा जो है विवाह अस्थायी होता है, तो मुता जो विवाह होता है ये अस्थायी विवाह होता है, क्योंकि ये जो विवाह का प्रचलन है ये शिया मुसलमानों में है इसका प्रचलन, और सुन्नी जो होते हैं वो वो जो है निगाह निगाह के रूप में विश्वास करते हैं। ठीक है, इसका पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा। इसमें का वैसे सभी पहले ही आ रहे हैं, तो मुस्लिम विवाह कितने प्रकार का होता है पहला ही आना चाहिए, इसमें का भी चलेगा। वैसे मेरे को जो इसका सही आंसर मिला था चार इसमें था, इसका मैंने गूगल भी किया था तो इसमें चार आंसर आया हुआ था। चलेगा, अगले प्रश्न को बढ़ेंगे जो कि आपका दिया हुआ है इक्यानवे नंबर कि कौन जो है एक शिक्षा का प्रकार नहीं है, तो शिक्षा का प्रकार ही पूछ रहा, फंक्शन पूछ रहा है, तो चारों ओर विकास ये नहीं हो सकता है, और राष्ट्रीय एकता, आर्थिक, व्यक्तिगतवादी सभी हो सकते हैं, इसलिए डी ऑप्शन इसमें का एकदम सही रहेगा। ठीक है, इक्यानवे नंबर का। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है वैसे राष्ट्रीय एकता शिक्षा का प्रकार, राष्ट्रीय एकता हो सकता है शिक्षा का प्रकार, चलेगा। अगले पर बढ़ेंगे, बानवे नंबर आपका दिया हुआ है, इसको भी देखेंगे। बानवे नंबर दिया हुआ कि संस्कृत जो है विरासत और जीवन के अर्थ को अर्जित करना शिक्षा का होना है या किसका कथन है, तो यह कथन किसका हो सकता है, तो यह क्वेश्चन का राइट विकल्प कौन सा होना चाहिए, कोलेमैन या फिर सोरोकिन या फिर बोगार्ट्स या फिर महात्मा गांधी। तो इसका भी आंसर राइट नहीं पता है मेरे को, ये भी क्वेश्चन मैं छोड़े दे रहा हूँ, किसी को पता तो कमेंट कर सकता है क्वेश्चन नंबर लिख के। जितने भी क्वेश्चन मैं छोड़े दे रहा हूँ सभी का आंसर जो है जिसको भी पता है कमेंट कर सकता है, नहीं तो मैं जल्द ही इसका आंसर मिलेगा तो मैं कमेंट के माध्यम से मैं पिन कर दूंगा। चलेगा, ये आपका क्वेश्चन हो गया था बानवे। फिर तिरानवे नंबर आपका दिया हुआ है कि शिक्षा की विशेषता क्या है, तिरानवे नंबर आपका चलेगा, यहाँ देखेंगे तिरानवे नंबर क्वेश्चन है कि शिक्षा की विशेषता क्या है, तो वैसे तो आजीवन सार्वभौमिक प्रक्रिया ये सभी है, इसलिए डी ऑप्शन एकदम सही रहेगा इसका। अगला क्वेश्चन दिया कि शिक्षा के स्वरूप तो प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष भी है और अनौपचारिक औपचारिक तो शिक्षा के प्रकार ही हैं, इसलिए मेरे हिसाब से तो ए वाई बी दोनों सही होने चाहिए, सी ऑप्शन राइट रहेगा। अगला क्वेश्चन दिया कि शिक्षा के प्रकार क्या है, तो शिक्षा के एकदम फंक्शंस की बात कर ले तो भैया सभी हैं, ठीक है, डी ऑप्शन सही रहेगा इसका भी।
अगला क्वेश्चन दिया कि राज्य के मौलिक तत्व क्या है? तो राज्य के मौलिक तत्व ये सभी हैं, संप्रभु सम, संप्रभुत्ता और निश्चित भूगर्भ सरकार, ये सभी, इसलिए डी ऑप्शन सही रहेगा इसमें का भी। अगला क्वेश्चन दिया कि मैजिक साइंस एवं यानी एंड रिलीजियन, ये जो पुस्तक है, ये पुस्तक किसने लिखा है? तो ये जो पुस्तक लिखा है मैक्यू, ये लिखा है मेलिनोवास्की ने लिखा है, इसका डी ऑप्शन एकदम सही रहेगा सत्तानवे नंबर का। अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है अट्ठानवे की द गोल्डन आपका वो जो पुस्तक है, ये पुस्तक के लेखक कौन है? तो फ्रेंजर है, डी ऑप्शन इसमें का भी एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन दिया कि धर्म के तत्व क्या है? तो धर्म के तत्व की बात कर भैया सभी धर्म के तत्व ही हैं, डी ऑप्शन इसमें का भी एकदम सही रहेगा। धर्म के प्रकार क्या है? तो धर्म के प्रकार की बात करें तो ये सभी हैं, भावात्मक, संस्कृत की रक्षा, कार्य, वास्तविक सभी है। डी ऑप्शन इसमें का भी एकदम सही रहेगा। पूरा पेपर मैंने सॉल्व करा दिया है, हो सकता है कि दो तीन प्रश्नों की त्रुटियां हो गई हों मुझसे, इसलिए जिसको भी सही पता हो मैनेज कर लीजिएगा। मिलता हूँ वीडियो के लिए, तब तक सभी को thank you watching this video.